नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे किस तरह से अब Chinese government ने अपने critics के ऊपर कार्रवाई करना शुरू किया है। China में फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर काफ़ी कंट्रोवर्सी होती रहती है। China में आप जो चाहे वो नहीं कह सकते। वहाँ की जो फंडामेंटल राइट्स है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, जैसे कि बाकी अदर कंट्रीज जैसे हमारे भारत या फिर अमेरिका में है। China में पहले भी ऐसे इंसिडेंट हो चुके हैं। आप अपने स्क्रीन पर एक फ़ोटो देख सकते हैं, ये है li wenliang. इन्होंने सरकार को बताना चाहा था कि कोई एक कोरोना वायरस का अननोन स्ट्रेन आ चुका है। उस टाइम पर भी सरकार ने इन्हें सीरियसली नहीं लिया, बल्कि पुलिस के द्वारा इनको चुप कराने की कोशिश की गई। अब हाल ही में China ने फिर से critics को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया है। जो भी इंसान या व्यक्ति जो Chinese government को या यानी कि शी जिनपिंग को क्रिटिसाइज करता है, तो या तो उसे चुप करा दिया जाता है या फिर उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। यहाँ पर हम लोग बात करने जा रहे हैं कि China ने अपने critics के ऊपर फिर से कैसे crackdown करना शुरू कर दिया है। तो सबसे पहले हम लोग जो है बात करते हैं li wenliang का। ये जो है एक चाइनीज ophthalmologist है, यानी कि एक नेत्र विशेषज्ञ है, यानी कि आंखों के डॉक्टर है, जो कि Wuhan Central Hospital में ही काम किया करते थे। Li Wenliang was a Chinese ophthalmologist who worked as a physician at Wuhan Central Hospital. Li warned his colleagues in December 2019 about a possible outbreak of an illness that resembled severe acute respiratory syndrome. Li ने अपने कलीग को दिसंबर 2019 में वार्न किया था कि एक पॉसिबल आउटब्रेक आ सकता है इलनेस का, जो कि सार्स वायरस यानी कि सेवियर एक्यूट respiratory syndrome से मिलता जुलता है। मैं यहाँ पे कुछ और चीज़ जो है एक फैक्ट आपको बताना चाहूँगा कि जो कोरोना वायरस है ये पहली बार नहीं आया है, ठीक है ना। इसके करीब छः प्रकार की जानकारी हमारे पास रिकॉर्डेड है। ये जो नया कोरोना वायरस है, इस सतवां कोरोना वायरस है और थोड़ा सा अननोन है ये, जिसके कारण से ये काफ़ी डेंजरस है। इसे जो है बाद में covid-19 कहा गया, लेटर एक्नॉलेज्ड एज covid-19। फिर उसके बाद में जब रिसर्चेज हुई, जब देखा गया कि इसकी जो सिम्टम है वो सार्स से मिलता जुलता है, तो इसे सार्स सी ओ वी टू का नाम दिया गया। li wenliang जो है वो 12 अक्टूबर 1986 में China में बॉर्न हुए और इनकी जो मृत्यु हुई थी वो 7 फरवरी 2020 यानी कि 2020 में हुई थी। सेंट्रल हॉस्पिटल वुहान में ही इनकी जो मृत्यु हुई और इनकी जो मृत्यु का कारण बताया जा रहा है वो है कोरोना वायरस, यानी कोरोना वायरस के कारण ही इनकी मृत्यु हुई है। इनकी एक पत्नी है और एक बच्चे हैं। पत्नी का नाम फू स्यूजी है और एक बच्चे हैं। 3 people out of 140 crore people have spoken against President Xi Jinping and the authorities have cracked down on them. 140 crore लोगों की आबादी China की, वहाँ के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के ऊपर 3 लोगों ने क्रिटिसाइज किया, उनके ऊपर बोला और उन पे जो है वहाँ की जो अथॉरिटीज है वो कार्रवाई करना शुरू कर दी। तो सबसे पहले जो नाम आ रहा है वो आ रहा है ren zhiqiang का। ये जो है वहाँ के real estate tycoon है, एक काफ़ी बड़े बिलियनियर है, काफ़ी बड़े व्यक्ति है। जैसे यहाँ पे भारत में हमारे टाटा जी है और मुकेश अंबानी जी है, उसी तरह से वहाँ के जो है अली बाबा, ren zhiqiang और भी बड़े tycoon में से एक जाने जाते हैं। एक तरह से वो एक बिलियनियर है। उन्होंने शी जिनपिंग को पावर हंग्री क्लाउन कहा। He refer to Xi as a power hungry clown. जो स्टेटमेंट उन्होंने यूज की वो ये है, I saw not an emperor standing there exhibiting his new clothes but a clown who stripped off his clothes and insisted on continuing being an emperor. तो इसका अर्थ ये है कि मैं एक ऐसा बादशाह देख रहा हूँ जो अपने नए कपड़े नहीं दिखा रहा, बल्कि एक ऐसा जोकर देख रहा हूँ जो अपने कपड़े उतार रहा है और इस बात पे इंसिस्ट कर रहा है कि मैं बादशाह बना रहा हूँ। दूसरा स्टेटमेंट जो उन्होंने यूज किया था वो ये है, without a media representing the interest of the people by publishing the actual fact, the people's life are being ravaged by both the virus and the major illness of the system. इसमें ये, ये कहना चाह रहे हैं कि वहाँ की जो मीडिया है वो भी एक्चुअल फैक्ट नहीं बता रही है पीपल को, ना उन्होंने पहले बताया, क्योंकि मीडिया भी जो है गवर्नमेंट के अंदर काम करती है और वहाँ पे आप जो है, जैसा कि मैंने पहले बताया कि वहाँ पे बोलने के जो अधिकार है वो काफ़ी लिमिटेड है। आप जो है हर चीज़ अपने मन से नहीं कह सकते हैं, आपको जो है सरकार से परमिशन लेनी पड़ती है कि हाँ मैं ये चीज़ कहना चाहता हूँ, अगर सरकार परमिशन देगी तभी आप उस चीज़ को पब्लिश कर सकते हैं। तो वहाँ की मीडिया भी काफ़ी जो है एक्चुअली में एक तरह से वहाँ की जो मीडिया भी है वो Chinese government के अंदर ही काम कर रही है। The people's lives are being ravaged. Ravage का मतलब यहाँ पे कि डैमेज किया गया, पीपल की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ किया गया। Both the virus and the major illness of the system. Virus ने भी तो एक तरफ जो है, एक तरफ वायरस ने भी जो है लोगों की ज़िंदगी ख़राब की, दूसरी तरफ जो है वहाँ की जो सिस्टम है वो भी लोगों की ज़िंदगी ख़राब कर रहा है। He faces allegation of committing serious violation of the law. Ren Zhiqiang वो एक सीरियस वायलेशन ऑफ लॉ, वहाँ की जो लॉ है, अगर आप Chinese government के ऊपर बिना किसी फैक्ट या फिगर का क्रिटिसाइज करते हैं तो उसे सीरियस वायलेशन में जाना जाता है। दूसरा जो नाम आ रहा है वो आ रहा है xu zhiyong का। ये एक वहाँ के चाइनीज लेक्चरर है, एक एक्टिविस्ट है। इन्होंने जो है शी जिनपिंग से रिजाइन करने का डिमांड किया। He called on China Xi Jinping to resign. Xu detention is likely to end a lengthy jail term. ये न्यूज़ थोड़ी सी पुरानी है लेकिन मैं इसे कवर कर रहा हूँ इसमें कि इनके जो ऊपर जो कार्रवाई की जा रही है वो एक लेंदी जेल टर्म के ऊपर जो है जा सकता है, काफ़ी लंबा समय इन्हें जेल हो सकता है। शी जिनपिंग उनको रिजाइन करने की मांग की। China में अगर आप ऐसा कुछ कह सकते हैं तो आप अपने ऊपर एक डिजास्टर को बुला रहे हैं। He demanded officials be held responsible for the death of the whistle blower doctor Li Wenliang. इन्होंने एक और डिमांड की कि जो li wenliang के जो असली गुनहगार है जिन्होंने उनको दबाने की कोशिश की वो ऑफिशियल उनको जिम्मेदार ठहराना चाहिए। You didn't authorise the truth to be released and the outbreak turned into a national disaster. आपने सच को बाहर आने नहीं दिया और एक जो आउटब्रेक, ये जो आउटब्रेक है वो एक नेशनल डिजास्टर के रूप में टर्न ले लिया।
Whenever you face looming crisis you are clueless. जब भी आप लूमिंग क्राइसिस को फेस करते हो आप क्लूलेस हो, आपको कहने के लिए कुछ भी नहीं होता। तीसरी जो व्यक्ति है वो है fu ying. ये एक Chinese politician है और एक्स फॉरेन मिनिस्टर रह चुकी है Chinese government की। इन्होंने एक आर्टिकल लिखा वहाँ के न्यूज़पेपर में, improving the right to speak in telling Chinese stories. उस आर्टिकल में जो मेन पॉइंट ये था कि successful discourse needs to be based on rich facts and and vague concepts and announcements are not enough to impress people and it is difficult to improve the right to speak. इसमें ये कहना चाहती है कि जो भी भाषण, जो भी बातचीत हो, वो रिच फैक्ट्स और प्रैक्टिसेस के ऊपर बेस्ड होनी चाहिए। आप कुछ भी आधा अधूरा अनाउंसमेंट नहीं कर सकते, आपको अपने डिस्कोर्स को अपने फैक्ट्स के ऊपर चलाना होगा। And it is difficult to improve the right to speak. जो फिलहाल चाइनीज़ माहौल है वहाँ पर राइट टू स्पीक का इम्प्रूवमेंट करना काफ़ी ज़्यादा कठिन है। साथ ही उन्होंने ये कहा कि इसको ठीक करने के लिए लोगों का पॉजिटिव फीडबैक भी लेना चाहिए। जब लोग पॉजिटिव फीडबैक देने लगेंगे तभी आपकी डिस्कोर्स का इन्फ्लुएंस इंक्रीज होगा, लेकिन जब China में बोलने की इतनी आज़ादी ही नहीं है तो पॉजिटिव फीडबैक का तो सवाल ही नहीं बनता। तो यहाँ पर जैसे ही तीन लोगों ने कुछ कहा Chinese government के ख़िलाफ़, तो वैसे ही चाइनीज़ की जो अथॉरिटीज़ है वो उन पर crackdown यानी कि कार्रवाई करना शुरू कर दिया। जितना डाटा जो है China हमें यानी कि वर्ल्ड को दिखा रहा है, एक्चुअली में उससे कई ज़्यादा लोग जो है वहाँ पर मारे गए हैं। अगर आप देखिएगा वर्ल्ड मीटर के ऊपर तो वहाँ पे करीब 80 प्लस थाउजेंड के ऊपर जो है वहाँ पे केस दिखाई दे रहा है, जबकि ऑलमोस्ट वन लाख से ऊपर की कहा जा रहा है, अनुमान लगाया जा रहा है कि डेथ हुई है वहाँ पे। तो काफ़ी ज़्यादा जो है वहाँ पे जो डाटा है उसको काफ़ी ज़्यादा दबाया गया है। अगर वहीं पर आप जो है अमेरिका को देखिए, जो कि वहाँ का सेंटर भी नहीं था, वहाँ पर आप देखिए कई लाख के ऊपर जो वहाँ पर केस चला गया है। तो जहाँ पे जो वुहान सेंटर है, मुझे लगता है कि वहाँ पे करीब अस्सी हज़ार से ऊपर तो वुहान के करीब में ही आ जाएगा cases. Now popular opinion in China जो अभी चल रहा है, whenever there is a political challenge they would step up on suppression. जब भी वहाँ पे किसी भी प्रकार का पॉलिटिकल चैलेंज आता है Chinese government के खिलाफ तो उन्हें जो है दबा दिया जाता है। इससे यह शो होता है कि China is extremely nervous of criticism, यानी कि China जो है क्रिटिसिज्म को हैंडल नहीं कर सकता। जब भी Chinese government के खिलाफ जो है कोई भी चीज़ क्रिटिसाइज होती है तो China जो है, Chinese government जो है वो काफ़ी घबरा जाते हैं। दोस्तों, China ने जो इस वक्त कार्रवाई की है इसके ऊपर आपकी क्या राय है ये हमें ज़रूर कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और बेल आइकन को ऑन कर दे, जिससे जब भी हम जो है नया वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you for watching.